मुरादबाद आर आर सोनी ने आर्टियो ओफिस का किया भ्रहमन तथा आर्टियो ओफिस में अपने लाइसेंस बनवाने आए व्यक्तियों से की पूछताश तथा उनकी परिशानी पूछ कर उन्हें जानकारी दी हर एक ओफिस को चेक किया लाइसेंस से संबंदित जानकारी लाइसेंस बनवाने वालों को आर आर सोनी ने दिये निर्देश लाइसेंस बनाते वक्त हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए लाइसेंस से संबंदित हमारे लिए जरूरी है आज बैठने वालों से पुछ स्टाश की अच्छली मैं जब भी ऑफिस में रहता हूं तो मैं अक्सर इसी तरह थोड़े एक आग दो राउंड लेता हूं क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मेरे कमरे तक कई लोग आने में या तो संकोश करते हैं या लोग मिसगाइट कर देते हैं तो जो लोग बैठे रहते ह या खड़े रहते हैं काम के इंतजार हूं में उनसे अक्सर उनका हाल चाल लेता हूं कि मेरे दप्तर में उनको कोई परेषाणी तो नहीं हो रही है यह जदी वह बताते हैं कोई परेष्णी तो उलब हएे बाबू को बुला करके और उनके जो है काम तने स्टान करा था सर जी साहब आज ने आपने मायना करा था सर किमीन समस्य को लेकर लोगों आपसे बढ़तराप करी मुझे अलग-अलग के लोग मिले जैसे एक लोग को जानकारी नहीं थी कि मुझे परमिट का ट्रांसपर कराना है तो यह मैं कहां मिलूं और इसकी पिक्रिया क्या है तो वैसे तो हमने पुंस्ताज काउंटर बना रखा है लेकिन वो भी हो सकता उतना भेग्य करमचारी ना हो तो मैंने उसको प्रॉपर बताया संबनेद बावू से मिलवा करके हैंड़ोवर किया कि आज ही इसको पूरा जो है पेपर वर्ग तयार करके इसका काम करा है इसी तरह लाइ लाइसन्स और उसमें ऑनलाइन सिस्टम में नहीं सो हो रहा था तो मैंने तुरंद रिस्ट्रेक्शन किया कि इनके लाइसन्स को फीडिंग कर आकर के ऑनलाइन कर दिया है